हेलो गाइज, आप सभी साथियों का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल toppers hint पर। तो एक बहुत बड़ी जो है ब्रेकिंग न्यूज निकल कर आई है। बीएड और डीएलएड के जितने भी छात्र उनके लिए एक बड़ी खबर है। KVS भर्ती 2022 की तरफ से एक जो है खुशखबरी निकल कर आई है, उसको हम लोग देखेंगे। साथ ही साथ up scholarship 2022 के लिए एक जरूरी सूचना उसको भी हम देखने वाले हैं। तो जो भी साथी चैनल पर नए पहले तो आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि इसी चैनल पर आपको सारी रियल और ऑथेंटिक अपडेट आपको मिलती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। चलिए गाइज, तो आज हम लोग बात करने वाले हैं KVS PRT की बेस्ट बुक के बारे में। जैसा कि आपको पता है कि KVS की वैकेंसी आ चुकी है, उसका आवेदन हो रहा है, तो आप सभी लोगों को चाहिए उसकी एक बेस्ट बुक। हम बात करने वाले हैं चक्षु पब्लिकेशन की बेस्ट बुक के बारे में। आप सभी लोगों को ये जो बुक है वो मार्केट में आराम से मिल जाएगी। इसमें आपको जनरल English, सामान्य विज्ञान, Hindi, तार्किक योग्यता, कंप्यूटर जानकारी, हर एक चीज आपको यहां पर देखने को मिलेगा, वो भी लेटेस्ट पैटर्न और सिलेबस के अकॉर्डिंग मिलेगा। इसमें आपको 2000 से ज्यादा बहुविकल्पीय क्वेश्चन भी मिलेंगे। ये स्टडी गाइड जो है आपको मार्केट के सभी बुक्स स्टोर पर आपको मिल जाएगा, ऑनलाइन भी आपको मिल जाएगा, जिसकी लिंक मैंने DRISCRIPTION बॉक्स में दे दी है, तो जाकर आप लोग इसको ले सकते हैं। बेस्ट बुक है। को सबसे पहले हम आपको बता दें KVS की तरफ से यहां पर एक बड़ी इंपॉर्टेंट नोटिस जो है अभी अभी जस्ट जारी की गई है और सबसे पहले आपको इस चैनल पर देखने को मिलेगा। आपको हम बता दें KVS यहां पर ये बताया गया है कि competent authority of KVS has decided to extend the last date of submission of online application for officers, cadres, teaching and non teaching post in KVS। तो जो आपकी लास्ट डेट आज 26 दिसंबर थी उसको बढ़ाकर 2 जनवरी कर दिया गया है। आप लोग अगर अभी तक फॉर्म नहीं भरे हैं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप लोग जो है यहां पर आप इसको भर सकते हैं। Other terms and condition regarding age, qualification, experience etc will remain same, यानी कोई भी चीज यहां पर सेम नहीं हुआ है कि जो सीटेट अपेयरिंग की जो मांग चल रही थी वो सीटेट अपेयरिंग को लेकर के भी कोई मांग यहां पर कंप्लीट नहीं हुई है। लेकिन मेन चीज ये है कि जो लास्ट डेट है उसकी वो एक्सटेंड कर दी गई है। अगली अपडेट की हम बात करेंगे वो करेंगे up scholarship की तरफ से। तो पहले तो आप वीडियो को शेयर कर दीजिए, क्योंकि बहुत सारे छात्र ऐसे होंगे जो सर्वर की समस्या को लेकर के KVS का फॉर्म नहीं भर पाए हैं, तो उन लोगों के लिए एक बड़ी खुशखबरी है यहां पर, तो उन लोगों को वीडियो आप शेयर कर दीजिए। सबसे पहला काम ये करिए कि आप वीडियो को शेयर कर दीजिए। दूसरी और इंपॉर्टेंट सूचना उन छात्रों के लिए जिन्होंने अभी तक up scholarship का फॉर्म नहीं भरा है, तो फटाक से जाओ अपना up scholarship का फॉर्म भर दो, क्योंकि आज 26 दिसंबर को इसकी लास्ट डेट है। अगर आपने नहीं भरा है तो जल्दी से आकर भर दीजिए। और जिन लोगों ने फॉर्म को भर दिया है आपको हम बता दें कि दो दिन के अंदर, यानी आप लोग जो है तीन दिनों के अंदर आप लोग जो है फॉर्म, यानी अगर आपने प्रिंट निकाल लिया है तो तीन दिन के अंदर आप लोग जाकर अपने कॉलेज में उस फॉर्म को अपने डॉक्यूमेंट्स के साथ आप जाकर जमा कर दीजिए। बाकी अगर आपका पेंडिंग वगैरह अभी भी दिखा रहा है, जिन्होंने भी सात नवंबर के पहले जिन्होंने फॉर्म भरा था, अगर आप लोगों का अभी भी पेंडिंग वगैरह दिखा रहा है तो आप लोग बिल्कुल परेशान ना होइए। जो आपका पेंडिंग है वो वेरीफाई जल्दी हो जाएगा, क्योंकि वेरीफिकेशन का काम जो है डीडब्ल्यू से चल रहा है। मैंने बात भी किया तो वहां पर ही बताया गया है कि जल्द से जल्द इन लोगों का पेंडिंग वाला हो जाएगा। कुछ लोगों का पेंडिंग से वेरीफाई हो चुका है और कुछ लोगों का जो बचा है उनका हो जाएगा। बाकी करेक्शन जैसे ही स्टार्ट होगा आपको चैनल के माध्यम से मैं सूचित कर दूंगा। तो वीडियो को शेयर कर दीजिए। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को, को आप लोग लाइक कर दें। चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।